हेलो my YouTube family, तो आज हमने बनाए थे दोपहर में खाने में दही आलू। दोस्तों ये सब्ज़ी इतनी टेस्टी लाजवाब बनी थी तो मैंने सोचा ये रेसिपी मैं आपके साथ भी शेयर कर देती हूँ। तो चलिए हम जल्दी से वीडियो बनाना स्टार्टिंग करते हैं। तो यहाँ पे मैंने 500 ग्राम ले लिए थे उबले हुए आलू। तो अब हम क्या करेंगे, आलू को हम बीच में से इस तरह से कट कर लेंगे। ये देखिए जैसा कि वीडियो में देख रहे हैं इसी तरह से हम सारे आलू को कट कर लेना है। दोस्तों ये सब्ज़ी इतनी टेस्टी लाजवाब बनेगी तो वीडियो देखते ही आप रेसिपी बनाना स्टार्टिंग कर देंगे। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने सारे आलू को इस तरह से बीच में से कट कर लिया है। तो अब हम क्या करते हैं, इसको हम रख देते हैं साइड में। तब तक हम इस आलू के लिए दही का मसाला बना के तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने ले लिए कटोरी, इसमें हम डाल देंगे चार से पाँच चम्मच दही के। दोस्तों ये दही थोड़ी सी खट्टी होगी तो चलेगी, क्योंकि इससे सब्जी का टेस्ट और भी अच्छा आएगा। तो यहाँ पे टोटल मैंने पाँच चम्मच दही के डाले हैं। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे सारे सूखे मसाले। तो यहाँ पे हम इसमें डाल देंगे थोड़ी सी हल्दी, एक चम्मच हम इसमें डाल देंगे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। दोस्तों देखा आप अपने टेस्ट के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन ये कश्मीरी लाल मिर्च है ये ज़्यादा तीखी नहीं होती है। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच धनिया पाउडर। इस सबको डालने के बाद यहाँ पे हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। उसके बाद हम चलते हैं गैस की तरफ। तो गैस पे मैंने रख दी है कढ़ाई, इसमें हम डाल देंगे दो बड़े चम्मच तेल के। जो भी आप तेल खाते हो आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद तेल हमारा जब गर्म हो जाएगा तब हम इसमें डाल देंगे ये उबले हुए आलू जिसे हमने बीच में से कट करके रखे थे। तो अब हम क्या करेंगे, आलू को यहाँ पे हमें अच्छे से फ्राई कर लेना है, यानी कि हल्के से क्रिस्पी और गोल्डन हो जाए तब तक हम इसे अलटते पलटते फ्राई करते रहेंगे। तो यहाँ पे आपको बीच बीच में इसे चलाते भी रहना है और अच्छे से इसे हल्का गोल्डन होने तक फ्राई कर लेना है। अगर आप इसे बीच बीच में चलाते नहीं रहेंगे तो ये आलू थोड़े से जल जाएंगे, तो इस सब्जी का टेस्ट बहुत ख़राब आ जाएगा। तो इसके लिए यहाँ पे आपको बीच बीच में इसे अच्छे से चलाते रहना है। तो ये देखिए यहाँ पे हमारे आलू अच्छे से पक चुके हैं और हल्के गोल्डन भी हो चुके हैं। तो अब हम यहाँ पे सारे आलू को निकाल लेते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे हमने आलू को निकाल लिया है। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे तेल गर्म ही है तो इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच जीरा का। जब जीरा चटकने लग जाएगा तब हम इसमें डाल देंगे प्याज। तो यहाँ पे तीन प्याज को मैंने बारीक कट कर लिया था, यानी कि मैंने चॉपर में इसे चॉप कर लिया था ताकि ये प्याज बिल्कुल बारीक कट हो जाए। उसके बाद यहाँ पे हम क्या करेंगे, तो पहले तो यहाँ पे हम प्याज को अच्छे से कर लेंगे मिक्स, ताकि जीरा और प्याज अच्छे से मिक्स हो जाए। उसके बाद यहाँ पे हम क्या करेंगे, प्याज को यहाँ पे हमें अच्छे से पका लेना है, यानी कि प्याज यहाँ पे जब तक हल्की सी ब्राउन ना हो जाए तब तक हम इसे पकाएंगे। और बीच में हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, इसे भी हम अच्छे से पकाएंगे ताकि प्याज के साथ साथ अदरक लहसुन का पेस्ट भी अच्छे से पक जाए, यानी कि इसमें से जो कच्चापन है वो निकल जाए। तो ये देखिए यहाँ पे हम इसे अच्छे से पका लेना है। तो ये देखिए यहाँ पे प्याज हमारी अच्छे से पक चुकी है। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे गैस की फ्लेम को कर लेंगे बंद और इस प्याज को पहले हमें अच्छे से ठंडा होने के लिए रख देना है।
इससे क्या होगा कि जब भी हम दही डालेंगे तो ये मसाला फटेगा बिल्कुल भी नहीं। तो ये देखिए यहाँ पे अब प्याज अच्छे से ठंडी हो चुकी है। तो अब हम इसमें डाल देंगे ये दही का मसाला और जो मसाला चिपक गया है इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा पानी। तो इसे एक बार चला के इसमें डाल देंगे और यहाँ पे हमने गैस की फ्लेम को बंद ही रखा है। उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे पहले हम दही को और प्याज को अच्छे से कर लेंगे मिक्स। तो इसे भी हम करीब एक मिनट के लिए अच्छे से चला लेंगे। उसके बाद ही हम गैस की फ्लेम को कर लेंगे ऑन। तो ये देखिए यहाँ पे करीब एक मिनट हो चुका है। तो अब हम यहाँ पे गैस की फ्लेम को कर लेंगे ऑन और इसे हम अच्छे से पहले पका लेंगे। तो यहाँ पे हमें इसे कंटिन्यू अच्छे से पकाना है। जब तक मसाले में से तेल अलग नहीं हो जाता तब तक हम इसे अच्छे से पकाएंगे। तो पकाते पकाते अब हम इसमें डाल देंगे दो हरी मिर्च। तो हरी मिर्च को यहाँ पे मैंने बीच में से कट कर लिया है, तो इसे भी हम चीरा लगा के इसमें डाल देंगे। तो दोस्तों इस सब्जी में ये हरी मिर्च बहुत टेस्टी लाजवाब लगती है। तो यहाँ पे मैंने हरी मिर्च को डाल दिया है। तो अब हम मसाले को अच्छे से पका लेते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे हमारा मसाला अच्छे से पक चुका है और इसमें से तेल भी अलग हो चुका है। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम इसमें डाल देंगे नमक, जिसे हमने अब तक नहीं डाला है। तो यहाँ पे हम इसमें डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक को। नमक डालने के बाद अब हम इसे फिर से कर लेंगे अच्छे से मिक्स। तो ये देखिए यहाँ पे हम इसे सात से आठ सेकंड के लिए अच्छे से चला लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे नमक भी हमारा अच्छे से मिक्स हो चुका है। तो अब हम इसमें डाल देंगे आलू को। तो ये देखिए यहाँ पे हमने इसमें डाल दिया है आलू को। आलू डालने के बाद हम क्या करेंगे, इसे अच्छे से कर लेंगे मिक्स, ताकि ये सारा मसाला है वो अच्छे से आलू में लग जाए। तो इसे भी हमें अच्छे से कर लेना है मिक्स। तो ये देखिए यहाँ पे हमारा आलू और मसाला अच्छे से हो चुका है मिक्स। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम इसमें डाल देंगे पानी। दोस्तों अगर आपको जितनी थिक इसमें ग्रेवी रखनी है आप अपने अनुसार कम या ज़्यादा इसमें पानी डाल सकते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने डेढ़ कप के करीब पानी इसमें डाल दिए। उसके बाद हम इसे कर लेंगे अच्छे से मिक्स। मिक्स करने के बाद अब हम क्या करेंगे, तो अब हम इसे ढक के रख देते हैं और करीब सात से आठ मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पे अच्छे से पका लेंगे। और आपको बीच बीच में इसे चेक भी करते रहना है और अच्छे से चलाते भी रहना है। तो ये देखिए यहाँ पे मैं इसे बीच बीच में चेक भी कर रही हूँ और अच्छे से चला भी रही हूँ। तो ये देखिए, तो ये देखिए दोस्तों यहाँ पे सात से आठ मिनट हो चुके हैं। तो अब हम चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे हमारी दही वाली आलू की सब्ज़ी बनके तैयार हो चुकी है। तो पहले तो हम इसे कर लेंगे अच्छे से मिक्स। ये देखिए दोस्तों देखने में जितनी सुंदर ये लग रही है ना, खाने में उतनी ही टेस्टी लाजवाब ये सब्ज़ी बनी है। तो ये देखिए यहाँ पे हमने इसे अच्छे से कर लिया मिक्स। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा गरम मसाला, ताकि इसका फ्लेवर और भी बढ़ जाए। अगर आपको गरम मसाला पसंद है तो आप डालिएगा, वरना आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। तो उसके बाद हम इसमें डाल देंगे हरा धनिया। तो ये देखिए यहाँ पे हमने इसमें डाल दिया हरा धनिया। हरा धनिया डालने के बाद इसे हम कर लेंगे अच्छे से मिक्स। दोस्तों आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी ज़रूर मुझे कमेंट करके बताइएगा। तो ये देखिए यहाँ पे हरा धनिया डालने के बाद अब हम इसे कर लेंगे अच्छे से मिक्स। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाए तब हम इसे सर्विंग के लिए निकाल लेते हैं।
तो ये लीजिए, यहाँ पे हमारी दही वाली आलू की सब्ज़ी बनके तैयार हो चुकी है। इतनी टेस्टी, लाजवाब और खाने में तो हम्म क्या बात है। तो दोस्तों मेरे कहने पे एक बार ज़रूर आप ये रेसिपी अपने घर पे ट्राई कीजिएगा और साथ में हमें कमेंट पे कीजिएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी है। आप इसे पूरी के साथ, रोटी के साथ या चावल के साथ भी खा के एंजॉय कर सकते हैं। तो ये देखिए, यहाँ पे हमारी दही वाली आलू की सब्ज़ी बनके तैयार हो चुकी है। तो आप भी इसी तरह से ये रेसिपी बनाए, खाएँ, एंजॉय कीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। तो ये देखिए, यहाँ पे हमारी दही वाली आलू की सब्ज़ी बनकर तैयार हो चुकी है। तो चलिए फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक सबको राधे राधे।